व्रत मे बनाई ऐसी thali जिसने नहीं की उसने भी खा ली। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप अच्छे ही होंगे। तो सबसे पहले बड़ों को प्रणाम और छोटों को हाय। तो यहाँ पे आ गई हूँ मैं किचन में। गैस वगैरह को पहले से ही अच्छे से साफ़ कर लिया था। मैं हमेशा ऐसे भी करती हूँ, नॉर्मली भी, और आज तो व्रत ही है महाशिवरात्रि का, और ये निर्जला व्रत होता है मेरा। बहुत सारे लोग निर्जला व्रत करते हैं, बहुत सारे लोग फलाहारी करके करते हैं। तो ये रात को मैं फलाहारी करती हूँ, यानी कि सारा पूजा वगैरह होने के बाद। तो ये शाम का समय है जब मैं तैयारी कर रही हूँ अपने रात की। तो यहाँ पे गैस को ऑन करके चढ़ा दिया है मैंने कढ़ाई। तो जब तक हमारी कढ़ाई गर्म हो रही है ना, तब तक हम इधर निकाल लेते हैं काजू वगैरह, क्योंकि हर चीज़ में ज़रूरत पड़ेगी, फास्ट का है तो। तो ऐसे मैं सारा कुछ साइड रखती हूँ फास्ट का। तो इसी एक डब्बे में ना मैं सारा कुछ रख लेती हूँ प्लास्टिक में ही बांध करके, क्योंकि ये जो होता है ना, ये सिर्फ हमारे फास्टिंग में ही काम आता है। बिल्कुल साइड रखती हूँ हर चीज़ को। तो ये पे मैंने निकाल लिया है थोड़ा सा बादाम, थोड़ा सा किशमिश और थोड़े से काजू, यानी कि मतलब आप इसे सूखा भी खा सकते हो और खीर वगैरह में भी डाल के, यानी कि यहाँ पे मैं बनाऊंगी मखाने का खीर। तो इसमें जो है ना, हम एक्स्ट्रा कुछ वैसा नहीं खाते, पूरी वो क्या बोलते पकौड़ी वगैरह बनाते ना, समा के चावल का या जो भी सिंघारे के आटे का। तो मैं सिर्फ यहाँ फलाहारी करती हूँ या तो जनरली फल ही खाती हूँ। तो आज रख लिया था मेरी बेटी ने भी फास्ट, तो मैंने सोचा चलो इसी बहाने, बच्चे के बहाने मैं भी खा लूँगी। तो उसके लिए बना रही हूँ मैं यहाँ पे मखाने का खीर और थोड़ी सी छोटी सी thali फलाहारी की। तो ये भी कढ़ाई गर्म हो गया था, उसमें डाला मैंने एक चम्मच घी। घी भी साइड ही रखती हूँ पूजे के मतलब जैसा ही समझ लीजिए। और जल्दी से घी वाले कढ़ाई में मैंने डाला मखाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट होने लगा था। घी को ज़्यादा मेल्ट कर देते ना, यानी कि बहुत ज़्यादा हीट कर देते ना, तो उसका टेस्ट चला जाता है। और यहाँ पे जो कढ़ाई है ना मेरी बहुत छोटी भी है, और इस कढ़ाई को मैं जनरली ऐसे ही यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा सब्जी वगैरह में यूज़ नहीं करती हूँ। पहले तो एकदम नहीं यूज़ करती थी जब वीडियो नहीं बनाती थी, अभी तो थोड़ा यूज़ भी कर लेती हूँ। तो व्रत का ना एक अलग बर्तन होना ही चाहिए, लेकिन फ़िलहाल मैं इसी में कर रही हूँ। और छोटा है और पतला भी है, तो आप जनरली अगर इसे भूने ना तो मोटे तल के बर्तन में भूने और थोड़ा सा बड़े बर्तन में भूने ताकि ये गिरे ना। ये देखिए थोड़ा सा मतलब थोड़ा लग भी गया था, लेकिन ये जला नहीं है। और इसको पाँच मिनट तक जब अच्छे से भूनेंगे ना तो इस तरह से ये क्रिस्पी हो जाएगा। और जब ये क्रिस्पी हो जाएगा ना तो बस हो गया इसका काम। और इसे निकाल लेंगे हम किसी बर्तन में ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। और फिर इसी कढ़ाई को हम चढ़ा देंगे गैस पर, क्योंकि कढ़ाई हमारी तो गर्म ही है। इसी में मैं डाल रही हूँ दूध इसी खीर के लिए, यानी कि मखाने की खीर के लिए। तो साढ़े सात सौ ग्राम दूध है ये हमारा। ये पहले से बॉईल करके, मैंने बॉईल करके ठंडा करके रखा था दूध को। और जब तक बॉईल ये मतलब दूध को बॉईल करने के लिए तब तक रख दे रहे हैं। और यहीं पे निकालेंगे जितना हमें ड्राई खाना हो ना मखाना, आपको तो पता ही है कि मखाना कितना फ़ायदा करता है। अगर आप मखाने का खीर या मखाना भून के खा लोगे ना तो आपको मतलब पूरा दिन का जो होगा ना फास्टिंग किया हुआ बिल्कुल मेकअप हो जाता है, बिल्कुल भी नहीं लगता कि हम पूरे दिन फास्ट पे थे।
और इस तरह से हाथों से ना थोड़ा थोड़ा क्रश कर लेंगे थोड़े से दाने को, ताकि जो हमारा खीर है ना वो अच्छा सा लटपटा सा बने। आ, मतलब क्या बोलूँ, अच्छा सा जैसे ऐसे होता है ना, दूध अलग होता है और दाने अलग होते हैं, तो उसमें जब आप इस तरह से क्रश कर दोगे ना थोड़ा थोड़ा, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, तो बहुत अच्छा लटपटा सा गाढ़ा सा खीर बन के तैयार होता है। तो जब तक हमारा दूध इधर बॉयल हो रहा है तब तक हम मिक्सी का जार लेके आ जाएंगे साइड में और मिक्सी को भी अच्छे से पोंछ लेंगे। मैं मुझे ये ध्यान नहीं था तो मैंने मिक्सी को पहले नहीं पोंछा था, तो मैंने अभी कपड़े भिंगा के मैंने इसे पोंछ लिया अच्छे से, ताकि क्योंकि इसी पे अभी हम पीसेंगे ना <laughs> या बनाना शेक बनाएंगे, पीसेंगे नहीं अभी फ़िलहाल बनाना को पीसेंगे। फर्स्ट फर्स्ट में थोड़ा सा कड़क बनाना आ गया था क्योंकि आज ही आया था और दुकान में सारा ऐसा ही था, तो थोड़ा सा कड़क है बनाना, इसलिए पहले हम बनाना को डालेंगे। आप चाकू से भी कट कर सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मली हाथों से ही तोड़ के डाल दे रही हूँ, उतना टाइम वेस्ट नहीं करती हूँ, फटाफट से काम होता है। तो यहाँ पे मैंने दो बनाना डाला है और वहीं पे डाला अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी, आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, मैंने भी अपने हिसाब से डाला। और थोड़ा सा डाला है यहाँ पे काजू और थोड़ा सा डाला है यहाँ पर बादाम, सात आठ दाने होंगे, और थोड़ी सी डाली है यहाँ पे किशमिश, क्योंकि इस सबसे ना टेस्ट भी बहुत अच्छा है। और थोड़े से भुने हुए मखाने भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। और यहीं पे इसको ना मिक्सी में लगा के थोड़ा सा पीस लेंगे, क्योंकि जो हमारा बनाना है ना, केला है ना, वो थोड़ा सा हार्ड है तो अच्छे से पिस जाएगा। अगर आप एक ही बार दूध डाल देंगे ना तो ये अच्छे से पिसता नहीं है, गुठलियाँ गुठलियाँ रह जाती है केले की। और फिर यहीं पे अपने मतलब हिसाब से दूध डालेंगे जितना आपको बनाना शेक बनाना हो। और फिर उसको बंद करके ना अब इसे हमें थोड़ी देर ही चलाना है और ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा दूध के साथ। तो यहाँ पर देखिए हमने इसको मतलब मिक्स कर लिया है, ग्राइंड कर लिया है पूरे दूध के साथ केले को। और बहुत अच्छा बनाना शेक, बहुत ही टेस्टी और सबसे बड़ी बात हेल्दी, फास्टिंग में हेल्दी बन के तैयार हुई है, बहुत ज़्यादा इससे ताकत मिलता है हमें। तो एक गिलास बनाना शेक भी हमारा बन के तैयार है। और यहीं पे मैं बनाना शेक और चीनी को लेके आ गई हूँ इस साइड। और दूध जो है ना हमारा बॉयल पे यानी कि खौल गया है, बॉयल हो चुका है, तो उसको अच्छे से चला लेंगे। और ये जो मखाना है ना, इस मखाने को हम वो बॉयल दूध में डालेंगे, यानी कि खौले हुए दूध में आराम से डालेंगे, क्योंकि थोड़े बड़े बर्तन में मैंने इस मखाने को डाल लिया था। और इस तरह से अच्छे से उसमें डालेंगे। और ये जो है ना खीर बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है और बहुत टेस्टी भी लगती है, घर में सबको अच्छी लगती है, बच्चे भी, मतलब लगा ही नहीं किसने फास्टिंग किया किसने नहीं किया, क्योंकि सारे लोगों ने ये फलार वाली thali को खाया है। मतलब छोटा वाला यानी कि अर्पित भी बोला मम्मी मैं यही खाऊंगा, मेरा भी फास्ट है। और इस तरह से डालने के बाद ना हम थोड़ी देर तक उसको पकाएंगे और जब उसको वो दूध में डिप होता है ना तो उसकी जो क्वांटिटी है वो कम हो जाती है, उसके अंदर दूध अच्छे से जब जाता है ना तो थोड़ी देर तक इसको हम इस तरह से चलाते रहेंगे और चलाते चलाते फिर बीच में डाल देंगे हम चीनी अपने टेस्ट के ही अकॉर्डिंग। यहाँ पर भी चीनी बहुत कम लगती है क्योंकि फिर सिर्फ दूध होता है ना तो सिर्फ दूध वाले खीर में तो चीनी कम ही लगती है। और यहीं पे डालेंगे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट। अगर आपको ना डालना हो तो आप ड्राई फ्रूट स्किप कर सकते हैं यहाँ पर भी और बनाना शेक में भी, या तो आपके पास ना हो या फिर आपको डालना नहीं हो तो। इधर मैं ना बेदाना भी छील रही थी, यानी कि अनार, पोमीग्रेनेट, जो भी आप इसको बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हम बनाएंगे फ्रूट सैलेड। और एक ले लिया था मैंने संतरा, छोटे साइज़ का था लेकिन मीठा बहुत था, और उसको भी अच्छे से छुड़ा लिया था। सारे चीज़ को मैंने पहले से ही धुल के रखा था। और वहीं पे एक बनाना को भी मैंने अच्छे से इस तरह से सर्कल सर्कल में सलाद के जैसा कट कर लिया था। और वहीं पे लिया था दस पाँच दाने ये अंगूर के, क्योंकि ये फ्रूट सैलेड है तो जितने घर में फ्रूट्स होंगे ना सारे इसमें आ जाएंगे। और इसको भी मैंने कर दिया था चाकू की मदद से बीच में कट, ताकि सैलेड जो है ना बिल्कुल सैलेड की तरह लगे। तो यहाँ पर हमने ना फ्रूट सैलेड भी तैयार कर लिया है। मतलब पूरी फलाहार की thali बिल्कुल इजी है, बिल्कुल जो टाइम है वो मखाने की खीर बनने में, और उसमें भी कोई टाइम नहीं है, उस बीच में आप बहुत सारे काम को कर सकते हो उसको करते हुए। तो ये देखिए हमारा फ्रूट सैलेड भी तैयार हो चुका है। और यहाँ पे जो थोड़ी सी हमारी ड्राई फ्रूट थी ना उसको हम मखाने के साथ रख देंगे, भुने हुए मखाने के साथ, ताकि खाने में और भी टेस्टी लगे। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट को भी भून सकते हैं मखाने के साथ, लास्ट में थोड़ा सा जब बचे ना उसके साथ भून सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो मखाने की खीर है ना वो भी बनके तैयार है। ये थोड़ी और ठंडी होगी ना तो और गाढ़ी हो जाएगी, तो इसे भी निकाल देंगे हम कटोरी में, क्योंकि मैं ऐसे भी रात में खाने वाली हूँ और ये टाइम हो रहा है साढ़े सात आठ बजे का। मैं लगभग दस ग्यारह क्या ग्यारह नहीं बारह बजे के बाद ही खाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो है ना ये भी मखाने का खीर भी बनके तैयार है। और ये रहा हमारा ड्राई फ्रूट और मखाना जो हर चीज़ मतलब हमने सूखा रखा है। और यहीं पे ग्रेप्स को भी धुल के रख लिया था, यानी कि अंगूर को दो बनाना रखा है। यहाँ एक गिलास बनाना शेक है और यहाँ पे फ्रूट सैलेड। तो देखिए बच्चों का जी क्यों नहीं ललचेगा ही और बड़ों का भी।
तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।
चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पे क्लिक कर ले ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।